जी हाँ किसान भाइयों, आपने बिल्कुल सही सुना है कि बिल्कुल चमत्कार हो चुका है, क्योंकि 4000 5000 मीटर में होने वाला सेब अब हो रहा है मात्र 50 मीटर की ऊंचाई पर। ऐसा कैसे संभव हो सकता है? बिल्कुल मैं भी आप लोग के जैसे पहले मैं भी यही सोचता था, लेकिन जब क्या प्रैक्टिकली करने के बाद जो रिजल्ट आए हैं ये बिल्कुल जस्टिफाई करते हैं कि ऐसा हो सकता है, और हो सकता है नहीं, ये हो चुका है, क्योंकि मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इसमें फ्रूट लग चुके हैं। मैंने आपको फ्लावरिंग के समय इसलिए दिखाया नहीं था वीडियो, क्योंकि मुझे खुद विश्वास नहीं था कि इसमें फ्रूट लगेंगे बोल करके। हमको लगा कि इसमें फ्लावर आ गए हैं तो शायद फ्लावर आकर के झड़ जाएंगे, क्योंकि ये मात्र एक साल का पौधा है जो आप देख रहे हैं, वो भी सीडलिंग रूट स्टॉक पर है, कोई स्पेसिफाइड या सर्टिफाइड रूट स्टॉक पर नहीं है, जैसे कि एम नाइन होता है, एम एम एक सौ ग्यारह होता है, एम सेवन होता है। किसान भाइयों, अगर आप पहली बार सेब से रिलेटेड कोई वीडियो देख रहे हैं और आपको पता नहीं है कि क्या होता है रूट स्टॉक, तो आप हमारे इस वीडियो पर जा करके इस वीडियो को देख सकते हैं, जिससे आपको रूट स्टॉक के बारे में एक अच्छी समझ विकसित हो पाएगी। अगर अगर आप पुराने हो चुके हैं सेब के वीडियोस देख देख करके, तो आपको पता होगा कि पहले से जो गर्म क्षेत्र में होने वाले तीन वैरायटीज़ हैं, Hrmn99, Anna और Dorset गोल्डन। लेकिन दोस्तों इनका जो कैरेक्टर है, ये तो कैरेक्टर ही पहले से यही है कि ये गर्म क्षेत्रों में होंगे और इसके लिए कम हाइट की ज़रूरत होगी। लेकिन अब जो मैं आपको ये दिखा रहा हूँ सेब का पौधा या सेब का ये वैरायटी, इसका कैरेक्टर वो नहीं है। इसका कैरेक्टर है कि वो 4000 5000 मीटर में फ्रूटिंग फ्लावरिंग करे, लेकिन अब ये हो रहा है मात्र 50 मीटर की ऊंचाई पर, और वो भी आप देख रहे हैं कि इसमें फ्रूट लग चुका है। तो हम सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि कितना हाइट पर है और खास साथ ही कितना टेम्परेचर रहा है इस बार ठंड में, जिसका इसमें फ्लावरिंग हुई है और फ्रूट सेट हुए हैं, और साथ ही इसका मैनेजमेंट कैसे किया गया है और ये किस राज्य में है। क्योंकि ये मैंने आपको इससे पहले वीडियो दिखाया था Redlum gala के ऊपर, जो कि एम नाइन रूट स्टॉक पर था, वो मात्र दो महीने का पौधा था। मैंने आपको उसका एक अपडेट दिखा दिया था। दोस्तों मैं इस वैरायटी के ऊपर बहुत ज़्यादा इसलिए खुश हूँ क्योंकि ये हम सभी लोगों के लिए, अब हम सभी किसान भाइयों के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि होने वाली है, क्योंकि ये ठंडे प्रदेशों में होने वाली एक ऐसी सेब की वैरायटी है जिसका क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। आप चाहे कलर देख लें, चाहे इसका टेस्ट देख लें और चाहे इसका साइज़ देख लें। तो ये अगर हम बात करें कि हम गर्म क्षेत्रों और ठंडे प्रदेशों की, तो गर्म क्षेत्रों में इस सेब की अगर सफल खेती हो जाती है, जो कि अब तक तो सफल रहा है, अब देखते हैं कि ये कितना बड़ा साइज होता है और कैसा ऐसा कलर आता है, टेस्ट आता है। अगर ये पूरी तरह सक्सेसफुल हो जाता है तो नो डाउट गर्म प्रदेशों और ठंडे प्रदेशों के सेब में आपको पहचान करने में दिक्कत आने वाली है और बहुत ही तेज़ी से डिमांड बढ़ने वाली है गर्म क्षेत्रों के सेबों की। तो आप सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे Redlum gala एप्पल वैरायटी के बारे में, तो आप इस वीडियो में हमारे साथ बने रहें अंत तक, ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ आ सके। तो किसान भाइयों, अगर इसकी चिल आवर रिक्वायरमेंट की बात करें, मतलब इसको कितना ठंडा चाहिए होता है इसकी बात करें, तो ये 500 घंटा का चिल आवर रिक्वायरमेंट मांगती है। जो भी नए किसान भाई हैं उस, उनको मैं थोड़ा सा दो सेकंड में समझा देता हूँ कि जीरो डिग्री से सेवन डिग्री सेल्सियस तक जब भी टेम्परेचर होता है तो उस समय जो टेम्परेचर मिलता है उसे ही चिल आवर रिक्वायरमेंट टेम्परेचर कहते हैं, ठीक है। अगर मान लेते हैं कि सेवन डिग्री सेल्सियस एक घंटे के लिए रहा, तो आप हम मान सकते हैं कि इसको one hour chill hour requirement पूरा हो चुका है। तो इस प्रकार से अगर 500 घंटा का चिल आवर रिक्वायरमेंट पूरा मिल जाता है इस Redlum gala वैरायटी को, तो ये फ्लावरिंग फ्रूटिंग कर सकता है। लेकिन बात यह है कि इसमें इसको इतना चिल आवर रिक्वायरमेंट कंप्लीट नहीं हुआ, फिर भी ये फ्लावरिंग फ्रूटिंग पे आ गया। मैं वो आपको दिखाना चाहता हूँ, इसीलिए ये सक्सेसफुल है, क्योंकि पहले से भी तो गर्म क्षेत्र में होने वाले वैरायटीज़ हैं, लेकिन ये ठंडे जगहों में होने वाली वैरायटी है जो कि हमारे यहाँ भी फ्लावरिंग फ्रूटिंग पर आ चुकी है। तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है किसान भाइयों। किसान भाइयों, मैं आपको पहले से भी बोलता आ रहा हूँ सारे वीडियोस में, और अब भी बोलता हूँ कि आप प्रैक्टिकल करें, उसका रिजल्ट बहुत ही शानदार आता है और कुछ ना कुछ नया आता है। अगर डॉक्यूमेंट की बात करें, वहाँ पर 500 घंटा का चिल आवर रिक्वायरमेंट माँगता है, ऐसा लिखा हुआ है, लेकिन जब प्रैक्टिकल कर रहे हैं तो मात्र 200 घंटे में इसका चिल आवर रिक्वायरमेंट पूरा हो जा रहा है, तभी ना फ्लावरिंग फ्रूटिंग कर रहा है। तो जो डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ है और जो प्रैक्टिकल रिजल्ट है वो काफ़ी एक दूसरे से अलग है। मैंने आपको इससे पहले ही वीडियोस में बताया है कि किस प्रकार से अलग अलग हो रहे हैं ये सारी चीज़ें। अब आपको बताते हैं एक और बहुत ही डिफरेंट चीज़ कि इसको जो टेम्परेचर मिला इस बार ठंड में मात्र 10 से 12 डिग्री का टेम्परेचर मिला, वो भी मात्र 10-12 दिन के लिए। मतलब इसका जो टेम्परेचर है वो चिल आवर रिक्वायरमेंट जो टेम्परेचर रहते हैं उसके आसपास भी नहीं आप पहुंच पाया, मतलब सब 8-9 भी डिग्री नहीं पहुंचा या 10-12 में ही इसमें फ्लावरिंग फ्रूटिंग आ गई है। तो आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से प्रैक्टिकल के रिजल्ट और डॉक्यूमेंट के रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे से अलग हो रहे हैं। एक बात और मैं कहना चाहता हूँ कि अगर आपको गाला सीरीज़ में किसी भी वैरायटी का ट्रायल करना है तो अब आप कर सकते हैं। मैंने आप एक वीडियो बनाकर ये बताया था कि ये 12 वैरायटीज़ हैं, आप जैसा कि स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये इस वीडियो को आप जा करके देख सकते हैं। इसमें मैंने 12 सेब की वैरायटीज़ के अच्छी अच्छी वैरायटीज़ के बारे में बताया है जो कि गर्म क्षेत्र में हो सकती हैं, और अगर इन सभी में अगर रिजल्ट आ जाता है काफ़ी अच्छे से तो हम बहुत ही बड़े लेवल पर सेब की खेती कर सकते हैं और भारत के किसानों को बहुत ही समृद्ध बना सकते हैं। तो किसान भाइयों, इस बात को मैं ध्यान से सुनिएगा कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं आपको, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है आप सभी के लिए। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर अवश्य करें ताकि उनको पता चल सके कि इतनी अच्छी वैरायटी अब हमारे गर्म क्षेत्र में होने लग रही है। तो वे भी अपने अपने स्थानों पर ट्रायल करेंगे और उनका अपने स्थान पर किस प्रकार से रिजल्ट आ रहा उसको भी ये ऑब्जर्व करेंगे।
अगर बात करें Redlum gala वैरायटी, शायद आपको पता है या नहीं पता है, मेरे को नहीं पता, लेकिन गाला वैरायटी एक सीरीज़ है, ठीक है? गाला एक सीरीज़ है, इसमें बहुत सारी वैरायटी आती हैं, जैसे आपका Redlum gala तो है ही, गेल गाला हो गया आपका, शेनेको रेड गाला हो गया, मेमे गाला। तो इन सभी गाला वैरायटीज़ का ट्रायल कर सकते हैं आप, क्योंकि पूरे गाला सीरीज़ का जो चीला रिक्वायरमेंट है लगभग एक जैसा ही है। और इस वैरायटी को रिलीज़ किया था गरीबा, जो कि इटली का एक नर्सरी है, उन्होंने ही इस वैरायटी को रिलीज़ किया था। मतलब एक तरह से बोल सकते हैं कि उन्होंने इस वैरायटी को बनाया था और वहाँ से इंपोर्ट करके भारत मंगवाया गया। और इसकी खेती जम्मू कश्मीर, जो ठंड प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश, उन जगहों पर काफ़ी बड़े मात्रा में इसकी खेती हो रही है। अगर इसकी पूरी तरह से सफल हो जाता है गर्म क्षेत्रों में, तो किसान भाई यकीन मानिए किसान बहुत ही ज़्यादा लाभान्वित होने वाले हैं इस वैरायटी से। किसान भाइयों, अब बात करते हैं कि किस जगह में इसमें फ्रूटिंग आई है। तो देरी ना करते हुए आपको इस राज्य का नाम बताते हैं। दोस्तों, ये राज्य है उड़ीसा। उड़ीसा में भी ये जो जगह है, स्थान है, इस स्थान का नाम है भुवनेश्वर, जो कि बिल्कुल समुद्र से सटा हुआ राज्य है और समुद्र से सटा हुआ ही स्थान है और जिसमें फ्रूटिंग आ चुकी है। और जो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि ये चार हज़ार पाँच हज़ार मीटर में फ्लावरिंग फ्रूटिंग आती है, ऐसा बोलते थे, लेकिन ये मात्र 58 मीटर हाइट में फ्लावरिंग फ्रूटिंग कर रही है। तो आप समझ सकते हैं कि ये कितना अच्छी बात है हम सभी किसानों के लिए। और मैंने आपको टेम्परेचर ही बताया, बहुत ही कम टेम्परेचर पर इसकी फ्रूटिंग हो रही है, मतलब बहुत ही कम चेला और रिक्वायरमेंट मिलने के बावजूद इसमें फ्रूटिंग हो रही है। और अभी की तापमान की बात करें तो तापमान अभी बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, 43, 45, 46 ऐसे तापमान अभी पहुंच रहे हैं गर्मियों में। तो बिल्कुल अगर इसका रिजल्ट जब कंप्लीट जून जुलाई में हार्वेस्टिंग के लिए रेडी हो जाएगा, ये इसका हार्वेस्टिंग अगस्त में शुरू हो जाता है। तो जैसे ही ये शुरू पकेगा इसका, ठीक है, जब ये राइप हो जाएगा पूरी तरह से हार्वेस्टिंग के लिए रेडी हो जाएगा, तब हम इसके बारे में बताएंगे कि इसका टेस्ट कैसा है, इसका कलर कैसा आया है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साथ ही आपको ऐसी ऐसी और भी बहुत ही सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल पर और भी वीडियोस देख सकते हैं। और भी बहुत सारी वीडियोस हमने बनाई हुई है, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस है। तो किसान भाइयों, अब बात करते हैं कि आपको ये पौधे कहाँ मिलेंगे। तो आपको ये पौधे कहाँ से मिलेंगे मैं आपको वो सारी चीज़ें बताता हूँ। अगर आपको पौधे खरीदने हैं तो आप यूनिवर्सिटीज़ जो हैं, हिमाचल प्रदेश की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, नौनी यूनिवर्सिटी, आप वहाँ से जा कर के पौधे खरीद सकते हैं। या फिर अगर आप कहेंगे तो आप हमें अगर कहते हैं कि हमको पौधे चाहिए, तो अगर एक साथ कोई बल्क में पौधा लेना चाहेगा तो जब हम पौधे लेने जाएंगे नौनी यूनिवर्सिटी तो हम भी आप सभी के लिए लाने की कोशिश करेंगे। तो इसके लिए आप, आप हमें व्हाट्सएप में कांटेक्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं किसान भाइयों की आपको और भी जो बहुत सारे लो चिलिंग वैरायटीज़ हैं आप उनकी भी ट्रायल करें, जैसे हो गया फूजी हो गया, ठीक है, ग्रैनी स्मिथ हो गया, जो कि हम ऑलरेडी ट्रायल कर रहे हैं। जैसे उन पर रिजल्ट आता है तो हम आपको उन सभी रिजल्ट के बारे में जानकारी प्रकाशित कर देंगे। तो किसान भाइयों, इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो के साथ और भी नई नई इन्फॉर्मेटिव जानकारियों के साथ। जय जवान, जय किसान, जय हिंद। वीडियो देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।